नमस्कार दोस्तों, physical education era में आप सभी का स्वागत है। मैं यह वीडियो UP TGT syllabus के अकॉर्डिंग लेकर आया हूँ और उसके साथ साथ पूरे ये नेट, डीएसएसबी, केवीएस, एनबीएस सारे एग्ज़ाम को कवर करेगा, यूपी असिस्टेंट प्रोफेसर को भी कवर करेगा। तो इसलिए आप लोग इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा क्योंकि सारे एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। तो इस वीडियो में मैं exercise का इफेक्ट मसल्स पे क्या पड़ता है उसके बारे में बताऊंगा और बच्चे से डीप से डीप बताने की कोशिश करूंगा ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आए। तो exercise का इफेक्ट क्या पड़ता है आ, हमारे Muscular system पे, मसल्स पे, तो आपको आज बताने जा रहा हूँ। हाइपोट्रॉफी ऑफ मसल्स। हाइपोट्रॉफी का मतलब होता है, हाइपो का मतलब कम, हाइपो का मतलब कम होता है। जो मसल्स का टोन होता है अगर exercise करते हैं तो वो कम न होकर बढ़ता है, यानी कि हाइपोट्रॉफी मसल्स के टोन से, मसल्स के साइज में कमी न आए, इसलिए exercise ज़रूरी है। तो जब आप exercise करते हैं तो हाइपोट्रॉफी यानी मसल्स की जो साइज की कमी आती है वो घटती है, यानी कि जब exercise करेंगे तो हाइपोट्रॉफी घटेगी, यानी कि हाइपरट्रॉफी होगी। इसका मतलब होता है कि आपका हाइपोट्रॉफी ब्रेक रोकेगा। तो कहा है कि an increase in thickness, an increase in thickness और in individual muscles fibre is called hypertrophy. Hypertrophy क्या होती है कि जब एक सिंगल मसल्स फाइबर का, जब एक सिंगल मसल फाइबर का साइज यानी मोटा होता है, बड़ा होता है, थिकनेस होता है, तो उसको बोलते हैं हाइपरट्रॉफी। तो जब हम exercise करते हैं तो हमारे शरीर में जो मसल्स फाइबर हैं, स्लो ट्विच फाइबर हैं, फास्ट ट्विच फाइबर हैं, तो उस सिंगल मसल्स फाइबर की साइज यानी कि मोटापा बढ़ जाती है, उसको बोलते हैं हाइपरट्रॉफी। उसके बाद gain in strength and muscular endurance usually depend on the size of individual muscles fibre. जब मसल्स फाइबर की साइज, जो व्यक्तिगत एक सिंगल मसल फाइबर की जब साइज बढ़ जाती है exercise से, तो उसका इस एंडुरेंस यानी कार्य करने की देर तक क्षमता बढ़ जाती है और शक्ति बढ़ जाती है, स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। In the hypertrophy, in the hypertrophy, hypertrophy का मतलब होता है increase in size. Muscles fibre जो, जैसे मान लीजिए एक मसल फाइबर है, तो जब हाइपरट्रॉफी होगी तो उसके साइज इंक्रीज हो जाएंगे, यानी कि वो मोटा हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और यही जब हाइपर हाइपोट्रॉफी कहते हैं तो इसी मसल फाइबर का साइज डिक्रीज हो जाती है, घट जाती है। तो हाइपरट्रॉफी का मतलब होता है कि जो मसल फाइबर है, सिंगल मसल फाइबर, उसके साइज में इंक्रीमेंट होना यानी बढ़ जाना। Hypertrophy of muscle, the physical training specially with training causes the following effect. यानी कि जब कोई फिजिकल ट्रेनिंग करते हैं तो स्पेशली मसल्स फाइबर के सिंगल जो फाइबर हैं उस पर पड़ते हैं और इसका इफेक्ट क्या पड़ता है, आइए आगे देखते हैं। इसका इफेक्ट ये पड़ता है कि the there can be significant losses of relative and absolute body fat. यानी कहा है कि जब exercise करते हैं तो जो रिलेटिव संबंधित और संपूर्ण बॉडी फैट होते हैं वो कम होते हैं, exercise का ये प्रभाव पड़ता है। उसके बाद थर्ड में है कि फैट फ्री वेट या मसल्स मास इंक्रीज सिग्निफिकेंटली, यानी कि जो वेट बढ़ता है वह फैट से मुक्त होता है, फैट नहीं होता है, और मसल्स मास, मसल्स की मसल्स मास, मसल्स का वेट और साइज इंक्रीमेंट होता है, बढ़ता है exercise से। फिर चार पॉइंट है, पॉइंट नंबर फोर है कि change in muscles, change in muscles and joint motion also take place. यानी कि exercise से मसल्स और ज्वाइंट, जो मसल्स और ज्वाइंट होते हैं उसमें परिवर्तन होता है। उसके बाद फाइव है after training, after training flexibility increase. Training के बाद यानी प्रशिक्षण के बाद फ्लेक्सिबिलिटी इंक्रीज होती है यानी बढ़ती है, which play an important role in physical activity and sports enhance performance and prevent serious muscular injury. कहा है कि जब हम exercise करते हैं तो मसल्स की जो लचीलापन होती है, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, जिसका रोल ये होता है कि स्पोर्ट्स में मस्कुलर इंजरी से, जो मसल्स में चोट लगने वाली इंजरी है, जो मसल इंजरी होने वाली है, उससे बचाव किया जा सकता है और उसके परफॉर्मेंस बढ़ते हैं। तो ये exercise के फ़ायदे हैं Muscular system पे। और इसमें आगे है कि इसका आगे और है कि due to resistant training, due to resistant training the size of muscles fibre increase. Resistant का मतलब होता है प्रतिरोध, प्रतिरोध प्रशिक्षण यानी कि वेट ट्रेनिंग। जब हम किसी प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करते हैं तो उसको बोलते हैं रेसिस्टेंट ट्रेनिंग, प्रतिरोध प्रशिक्षण। तो जब प्रतिरोध के विरुद्ध हम वर्क करते हैं तो हमारे मसल्स फाइबर जो होते हैं उनके साइज में बढ़ोतरी होती है, यानी इंक्रीज होती है, उनकी साइज इंक्रीज होती है, बढ़ती है। फिर उसके बाद total amount of protein increase, total amount of protein increase which is essential for muscular growth, यानी कि मसल्स के ग्रोथ के लिए जो प्रोटीन की आवश्यकता होती है उसकी मात्रा में बढ़ोतरी होती है। फिर से समझिए कि जो प्रोटीन मसल्स के लिए आवश्यक है, ग्रोथ के लिए आवश्यक है, उसके अमाउंट में, उसकी मात्रा में, उसकी क्वांटिटी में बढ़ोतरी होती है और किसके कारण होती है? exercise के कारण। पॉइंट नंबर थ्री है कि exercise के क्या प्रभाव पड़ता है। Capillaries density per fibre also increase which causes more energy production, यानी कि जो फाइबर हैं, पर फाइबर, एक फाइबर में जो कैपिलरीज हैं, कैपिलरीज का मतलब कि जो ब्लड का आदान एक्सचेंज कर रही हैं, ब्लड को ले जा रही हैं, तो उनके जो डेंसिटी है, उनका घनत्व है, वो बढ़ जाता है। प्रत्येक फाइबर में कैपिलरीज का डेंसिटी घनत्व बढ़ जाता है, जिसके कारण अधिक से अधिक एनर्जी का प्रोडक्शन करते हैं। पॉइंट नंबर फोर है amount of connective tissue increase. Connective tissue मतलब संयोजी ऊतक। संयोजी का ऊतक का मतलब कि जो टिश्यू एक दूसरे से ज्वाइंट हो, एक दूसरे को बांध कर रखे, उसको बोलते हैं कनेक्टिव टिश्यू। तो कहा है कि कनेक्टिव टिश्यू की मात्रा, संयोजी ऊतक की मात्रा बढ़ जाती है exercise से, वो मसल्स में। फिर फाइव है blood supply in the muscles increase, यानी कि मसल्स में ब्लड का फ्लो जो सप्लाई होती है exercise से बढ़ जाती है। पॉइंट नंबर सिक्स है कि due to hypertrophy muscles strength and muscular endurance increase. Hypertrophy के कारण यानी मसल्स फाइबर की साइज बढ़ने के कारण मसल्स की स्ट्रेंथ, शक्ति और एंडोरेंस बढ़ जाती है। आइए और देखते हैं। मैं कहा कि अच्छे से मैं समझाने की कोशिश करूंगा। अगर आप लोग को समझ न आए तो हमारे वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा, ताकि मैं इसको नेक्स्ट वीडियो में फिर से समझा सकूं। आइए और क्या चेंजेज होते हैं जब हम exercise करते हैं तो मसल्स पे क्या-क्या चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। तो एक चेंजेज और होता है कि बायोकेमिकल चेंजेज इन मसल्स, यानी कि जैव रासायनिक परिवर्तन जो मसल्स में होते हैं, क्या होते हैं? पहला देखिए हेडिंग है एरोबिक चेंजेज। एरोबिक चेंजेज का मतलब होता है कि जो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में हमारे शरीर के अंदर परिवर्तन हो रहे हैं। तो क्या चेंजेज होते हैं? पॉइंट नंबर वन है कि myoglobin content increase. Myoglobin content का मतलब कि शरीर में एक मायोग्लोबिन प्रोटीन होती है और यह प्रोटीन मसल्स की प्रोटीन है। क्वेश्चन पूछता है कि मायोग्लोबिन कैसी प्रोटीन है और कहाँ पाई जाती है, तो मायोग्लोबिन एक मस्कुलर प्रोटीन है जो ऑक्सीजन बाइंडिंग होती है, ऑक्सीजन को स्टोर करने की क्षमता रखती है मसल्स में, और वह स्टोर करके ऑक्सीजन मसल्स को देती है, जिससे अधिक से अधिक एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। तो मायोग्लोबिन का ये काम है। exercise करेंगे तो मसल्स में मायोग्लोबिन प्रोटीन की कंटेंट मात्रा बढ़ेगी। दूसरा है कि oxygen break, oxygen breakdown, bracket में है breakdown, oxy oxidation, sorry oxidation breakdown of carbohydrate and fat increase. जब exercise आप करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट और फैट का ऑक्सीडेशन यानी पाचन, ब्रेकडाउन बढ़ जाता है। और जब कार्बोहाइड्रेट और फैट का पाचन ब्रेकडाउन बढ़ जाएगा तो जितना बढ़ेगा आपको उतना ही एनर्जी का लाभ मिलेगा, उतने ही एनर्जी प्रोड्यूस होगी यानी उत्पन्न होगी, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी मिलेगी। पॉइंट नंबर थ्री है कि number of mitochondria also increase, thus more muscular energy is produce. कहा है कि जब exercise करते हैं तो मसल्स में नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया की मात्रा बढ़ जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा माइटोकॉन्ड्रिया की मात्रा बढ़ जाती है। और जब माइटोकॉन्ड्रिया की मात्रा बढ़ेगी तो शरीर में एनर्जी की मात्रा बढ़ेगी। तो माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस भी, एनर्जी का पावर हाउस भी कहते हैं। तो जब आप exercise करते हैं तो मसल्स में अधिक से अधिक माइटोकॉन्ड्रिया की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण अधिक से अधिक एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। लेवल पॉइंट फोर है कि level of activity of concentration of enzyme increase. Enzyme are protein compound that speed up chemical reaction in the muscle. कहा है कि exercise से, यानी exercise से जो एंजाइम का कंसंट्रेशन होता है, शरीर में प्रोटीन एंजाइम का कंसंट्रेशन होता है, वो बढ़ जाता है, जिससे केमिकल रिएक्शन मसल्स में फास्ट होने लगते हैं। तो ये सब exercise के बहुत अधिक बेनिफिट हैं।
और पॉइंट फोर है कि amount of glycogen storage, amount of glycogen store increase as a result of training. Glycogen is essential for energy production in the muscles. कहा है कि जब आप exercise करते हैं तो मसल्स में ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन का स्टोरेज बढ़ जाता है, यानी कि स्टोर की क्षमता, ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाती है। और ग्लाइकोजन का फंक्शन होता है कि एनर्जी का प्रोडक्शन करना, मसल्स को एनर्जी देना। तो exercise का एक फ़ायदा है कि exercise जब करेंगे तो मसल्स में ग्लाइकोजन का स्टोर बढ़ जाता है। उसके बाद एनारोबिक चेंजेज आते हैं। क्या एनारोबिक चेंजेज आते हैं कि एनारोबिक का मतलब होता है कि एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में किस प्रकार हमारी मसल्स वर्क करती है। तो देखिए एनारोबिक क्या चेंजेज आते हैं कि ATP PC system capacity increase thereby more energy is related. यानी कि एटीपी पीसी, एटीपी पीसी का मतलब होता है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट और पीसी का मतलब होता है कि फास्फोक्रिएटिन। तो ये एनारोबिक एनर्जी सिस्टम है जिसकी मात्रा बढ़ जाती है, कैपेसिटी बढ़ जाती है। तो exercise का एक और फ़ायदा है कि एनर्जी, एनर्जी एटीपी पीसी सिस्टम की मात्रा बढ़ जाने से हमें अधिक से अधिक एनर्जी का लाभ मिलता है। दूसरा पॉइंट है कि glyco, glycolytic capacity also increase as a result of training. Training का एक और परिणाम है, exercise का और परिणाम है कि ग्लाइकोलाइटिक जो कैपेसिटी होती है वो भी बढ़ जाती है। उसके बाद body composition changes. Body composition मतलब शरीर की जो बनावट है, और शरीर का बनावट जो है लीन बॉडी मास और फैट बॉडी मास से बना है। लीन बॉडी मास को कहते हैं कि जो फैट फ्री हो, जिसमें मसल्स आ गई, बोन आ गई, टेंडन्स, लिगामेंट आ गए, यानी कि जो फैट फ्री होता है उसको लीन बॉडी मास कहते हैं, और फैट बॉडी मास आपका फैट हो गया। तो बॉडी कंपोजिशन भी चेंज हो जाता है। For most individual weight or resistant training produce little या no change in total body weight, but the body composition change considerably. कहा है कि जब exercise करते हैं तो आपके, अ, exercise के कारण शरीर की बनावट यानी, अ, स्ट्रक्चर तो नहीं, बट उसके कंपोजिशन जो उसका बॉडी वेट है उसमें चेंजिंग आती है। तो इसलिए exercise बहुत ज़रूरी है। और ये UP TGT के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने समझाने की कोशिश किया हूँ कि exercise का Muscular system पे क्या-क्या प्रभाव पड़ता है। तो आप लोग अगर इस वीडियो को अच्छे से देखते हैं तो आप लोग के लिए बहुत लाभकारी होगी और हर जगह नहीं बुक पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मैं कुछ सेलेक्टिव और पॉइंट्स लेकर आए हैं जो आपका पूरा कवर कर सकता है। तो मेरी वीडियो को आप लोग सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं इसलिए मैं वीडियो नहीं डालता हूँ, और व्यूअर कम है इसलिए वीडियो मैंने डालने का मन नहीं करता है, क्योंकि आप लोग हमें मोटिवेट ही नहीं करते। तो आप लोग वीडियो देखिए और उसको नोट्स बनाइए। मेरी, मेरा वादा है कि मैं जो कंटेंट पढ़ाया हूँ अगर उस कंटेंट से क्वेश्चन आ जाता है तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर कर लेंगे। Thanks for watching my video.